खुश रहना मात्र एक अभ्यास है, आप खुश हो सकते हो यदि आप खुद खुश रहना चाहोगे उच्च शिक्षा, भारी आय, जीवन में सफलता, भारी धन संचे, मित्र, साथी, परिवार, हित्यादी यह सब कुछ आपको तब तक खुश नहीं कर सकते, जब तक आप स्वयम खुश नहीं रहना चाहते सच्ची खुशी यह बहारी परिस्तितियों पर निर्भार नहीं रहती, बल्कि वो आपके भीतर से आती है आप लोग ने देखा होगा कि अनेक लोग विपरित परिस्तितियों में भी मुसकान बनाये रखते हैं क्योंकि उन्होंने खुश रहना सीख लिया है क्योंकि खुशी का वास्तविक स्त्रोत हमारी सोच और दृस्टिकोन पर नहीत है जब हम हमारे जीवन में संतोश और आभार का अनुभव करते हैं तब जाकर हमें वास्तविक खुशी मिलती है आत्मस्विकृती और आत्मप्रेम की हमें आंद्रूनी संतुष्टी और शांती प्रदान करते हैं भवतिक सुक्सुविदाय और सामाजिक समंद महत्वपूर्ण हो सकते हैं परंतु वे स्ताई खुशी की प्रत्यभुती नहीं दे सकते हैं हर दिन को एक नई शुरुवात मानकर छोटे छोटे पलों में आनंद खोजे अपनी आत्मा के साथ तालमेल बिठा कर जीवन की अनमोलता को पहचाने याद रखे कि खुशी केवल एक मानसिक स्थिती है जिसे पाने के लिए आपको आपकी मनवृत्ती और आददों को बदलना होगा इसलिए खुश रहना चुने और जीवन में आई हुई हर परिस्तिती को सकारातमक तक से देखे